नमस्कार दोस्तो स्वागर आप सभी का तिकिराच यूटूब चैनल पर तो दोस्तो आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने रेट मी नाइन पर एरफोन प्रोब्लम सॉल्फ के सिकर सकते हैं तो दोस्तो आपको प्रोब्लम होते हैं तो दोस्तो उस वर्ग आपका जो हेटफोन है ठीक है कई वर उसी में प्रोब्लम निकल के सामने आते हैं तो दोस्तो आपको करना क्या क्या होगा ठीक है यहाँ पर दूस्टों कौन-कौन सा प्रोसेस आपको कर लेना है जिससे आपको कौन-कुन हो जागा की प्रॉब्लम आपके डिवास पे है जिसके वज़़े से आपका जो हेटफोनें वो काम नहीं करा है या फिर आपके जो हेटफोनें उस Performance हो सकते हैं चलिये वीडियो को बियना देर के वह शुरू करते हैं और वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चेनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकोन को क्लिक जरू करें यही आप आप आनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जागा तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं तो दोस्तों सबसे पहले तो दोस्तों यहाँ पर देखें कि आपके जो डिवाइस है ठीक है उसमें आपका जो साउंड और वाइवरेशन उसमें जाके एक बार हेटफॉन सेटिंग्स को चेक कर लिजिए तो अगर दोस्तों यहाँ पर आपका जो हेटफॉन सेटिंग्स है वह यहाँ पर सही से अपने सेट नहीं किया हुआ है तो दोस्तों आप हेटफॉन सेटिंग को एक बार ठीक है जेनरल भी हो सकते है जेनरल लिनियर भी हो सकते हैं तो जो भी है आप उसको सेलेक कर ले और उसके बाद दोस्तों आपका जो यह बटन ने ओटो इनेवल होना है चाहिए एसाइन बटन से यह पर आपको मिल जाएगा उसके बार हैटफोन रेमोट कोंट्रोल यह पर आपको मिल जाते हैं तो सेटिंग दोस्तों यह पर ज्यादा कुछ नहीं है आपका हैटफोन टाइप आप सेलेक करके एक बार देखे ठीक है तो इससे जो है कई बार प्रॉब्लम स करके देखना है तो कई बढ़ दोस्तों इस तरह के से जो है प्रॉब्लम को फिक्स कகा जा सकते हैं सारे साथ दोस्तों अगर आपका हीटफोन टुटा हुआ है तो भी हैटफोन घ्रणे खाल को बदल लीजेगा ठीक है ठीक है जटो टुटा हुआ countless making condition पे आपको पता नहीं चलेगा कि problem किसके वज़त से आ रहा है तो headphone I mean आपका जो earphone है उसको एक बार change करके आप check किजिगा ठीक है तो earphone change करने के बाद दोस्तों अगर आपके device में वो support हो रहा है तो आपको कोई भी problem नहीं होगा और दोस्तों आपको ऐसा earphone select करना है जो आपकी device पर support करते हैं क्योंकि दोस्तों क्या होता है कोई जो earphone है वो device पर जो है यहाँ पर वो support नहीं होते हैं ठीक है support नहीं होने के वज़े से आपको sound अच्छे से सुनाए नहीं देगा तो इस तरह के गप problem हो जाते है तो आपको earphone अच्छे से select करना है जो आपकी device के लिए सही हो आपकी device पर काम करेगा तो ऐसा आपको earphone select करना है ठीक है तो आप यह सब जो है एक बार चेक करके देखे और दोस्तों अगर headphone जो है ठीक है अपने change करके देखा फिर भी काम नहीं कर रहा है तो आप दोस्तों यहाँ पर क्या किजिगा device software को एक बार update करके देखिए कई बार दोस्तों हमारे जो system है उसके update के वज़े से problem आ जाते है ठीक है device के अंदर पर तो about phone पर जाए अपडेट कीजिए अपने mobile software को और mobile software वगर अपडेट करने के बार दोस्तों आप चेक करके द हो जाते हैं आप ठीक है तो आप WhatsApp करके देख सकते हैं और जितना ही मैंने आपको यहाँ पर तरीका बताए फिक्स करने का WhatsApp आप एक बार ट्राय करके जरूर देख लेना ठीक है और दोस्तों आप यहाँ पर ऐसा भी कर सकते कि आपका जो एरफोन है दूसरे mobile पे प्लक करके एक схoire कर दोसरे mobile पे काम कराए एरफोन और आपकी फोन में नहीं कर दो आप दूसरे एरफोन को विक्ते करके अगर उस्ती प्रोब्लम है तो फिर दोस्तों यह जो प्रोब्लम है आपके एर पलाक में प्रोब्लम हो सकते हैं आपके डिवाइस में दोस्तों हे प्ल Yak करने का तो उसके वज़े से problem आ जाते हैं तो आप साफ करके देख लीजिए अगर उससे काम बन जाता ही तो ठीक है नहीं बनते ही काम तो दोस्तों आप technician के पास चले जाएगा ठीक है तो technician के पास जाएके दोस्तों आपको fix करवाना होगा इस तरह का problem को और उसके बार आपके earphone काम क करना बन हो गया था तो बात में पाता चला कि उन दोनों का जो वाइरिंग होते हैं उसमें problem आ चुका था तो उसके वज़े से वह रहा था ठीक है connect नहीं हो रहे तो आप भी दोस्तों एक बार technician के पास जाके चेक करवा लिजिए ठीक है पहले तो दोस्तों आप जितना हो सक के उतना ट्राइक करके देखें अगर नहीं और है प्रॉब्लम सफ तो टेगनेशन के पास जाके फिक्स करें ठीक है तो आज के इस वीडियो वाटो सो बस इतने टेंक्स वराचिंग